बेंगि यार हम बात करने वाले गैंयार तुम ळाट कर दो इस नहीं है जब फet अजार जिसकरा करते है तब मेना गैंश के उपर ही वीडियॉजब बनाया करता था,ब्ट पता नहीं क्यों मैं लंबे से गेम्स के ऊपर वीडियो बनाया नहीं कर रहा था तो उसलिए मैंने सोचा कि आज थोड़ा अलग कॉंटेंट डालता हूं और अपसे मैं गेम्स के ऊपर रेगिलर वीडियो लाएगा हूंगा तो यस आप इसको एक सीरीज ही समझ लो यार एंटोटेक गेमिंग करके तो आज इसका फॉस्ट एपिसोड है तो आज हमारे फॉस्ट एपिसोड में जो गेम है उसका नाम है बेंटेंट प्रोटेक्ट ऑप दे अर्थ ओके मुझे पता है इतनी भी कोई स्पेशल गेम नहीं है बट गाइस काफी कमाल की गेम है इसलिए मै जाते है और वह पुराना बेंटेंट नहीं हुआ अगर था बस वहीं है और तो कुछ है नहीं लेकिन गाइस काफी बड़िया मिशन है इसमें एक मिशन होता है विल्गेक्स को मारने का और यही सब रहता है आपने यार बेंटेंट देखा होगा तो आपको काफी मजा यार इस गयाइब के जो ग्राफिक्स है तो यार सबसे पर ना आपको जड़ा चीवर करके एक एप्लिकेशन आती है यह प्ले स्टॉर पे वह डामलोड कर लेनी है उसके बाद मेरी एक साइट है उसकी लिंक में दे दे दिये वहाँ पर जाके आपको एक फाइल डामलोड कर यह जिप फाइल है जिसका नाम आपको मदद बेंट प्रोटेकर ओफ अर्थ होगा वो डामलोड कर लेना है उसके बाद क्या करना है अब मैं वह भी आपको दिखा देता हूं उसके बाद यार जेड़ा चिवर में वह वाली फाइल को ओपन करना है जहां पर आपने डामलोड क करनी पड़ेगी जिसका नाम है PSP Emulator वह आप Play Store से भी कर सकते हो और चाहे तो आप मेरी लिंक का भी यूज़ कर सकते हो उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा उस पर फाइल पे क्लिक करके एक्स्ट्राइट दबाना है और एक्स्ट्राइट में पास्ट्राइट नहीं है तो उसके बाद एक्स्ट्राइट हो जाएगी फाइल बेंटेंड प्रोटेक अपड़ आइस वसे एंड होगी उस फाइल ही हमारी में फाइल है देखो यार एको रहे पे जो इसको प्ले करेंगी जिसका नाम है PSP Emulator उसको डामलोड कर लीजिगा ए यह reset करने की उसके बाद किया है बस game को open कर दो अगर आपने डामलोड कर रखा हो तो यह reset कर देना settings को अगर आप नहीं करना चाहिए तो भी कोई बड़ी बात होगी नहीं gameplay हो जाएगी कोई problem नहीं आएगी हाँ लेग होगा न गाइस तो वहाँ पर एक setting आती है buffering rendering करके उसको enable कर जिएगा लेकिन मैंने एक बात notice की है जब यह game open होता है न तब आप buffering rendering में खेलता है तो lag नहीं होता और जब यह game open हो जाता है मतलब play करना आप शुरू करता हो तब lag होता है तो आपको speed hack वाला option enable करना पड़ेगा मतलब एक छोटी सी setting है जो बार बार आ इस आएंगी okay PSP के games में सार चक्कर रहता है कि बीच-बीच में यार यह लोग stories डाल देते हैं लेकिन कोई problem वाली बात नहीं बीच-बीच में बस यह buffering rendering को enable कर देने का और जब game on हो जाए तब speed hack को open कर देने का बस इतना ही है और तो बच है नहीं simply यार खेलो game को मजा आए तो आप लोग समझ ही गया होंगे यह देखो यार यह story आई तो आपको buffering rendering enable कर देने एंड उसके बाद सिप यह game on हो जा रहे तो उसके बाद बस play करना पूरी game मज़दार है कुछ 12 या 13 mission है इसमें बस वह complete कर लेने उसके बाद आपको wilgex के साथ fight हो की यह सब है मतला उसके में ड़ उसके में तो आबको यह सब्सक्राइब कर रहे हैं तो यह जापको यह दो लिए शओन नंगे प्रण अच्टाइब में पास एंद दिनाई आए तो आपको